हाई बेटा, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे, तो चलिए लेकर चलते हैं आप लोगों को टॉपिक नुट्रीशन की तरफ, उससे पहले हम यह जानते हैं कि बेटा, आप लोग भोजन तो करते होंगे, खाना खाते होंगे सभी लोग, अगर आप लोग कभी खाना नहीं खायों एक दिन, दो दिन, तो आप लोगों को ऐसा लगते हैं कि हमारे अंजर एनर्जी नहीं है, लगता है, ओ, लगता होगा, जरूर लगता होगा, ऐसा लगता होगी, कोई वर्क करने में, आप कैपबल नहीं हो, तो आप इस चीज से अंदाजा लगा सक तो आईए इसी टॉपिक पे बात करेंगे कि नुट्रीशन क्या है और नुट्रीशन हमारे बॉडी के लिए कितना बैनिफीसियल है तो आप बोट पे देखे होगे नुट्रीशन is the biochemical and physiological process by which an organism uses food to support its life, failure to obtain sufficient nutrient causes malnutrition तो बेटा, नुट्रीशन एक biochemical and physiological process है जिसके द्वारा जीफ अपने life को सहारा देने के लिए भोजन का उपयोग करते हैं भोजन का यूज करते हैं, खाते हैं जिससे कोई कारे करने बें वो capable हो सके और जो खाना टाइम पे नहीं लेता है, सब इसी एंग तरीके से खाने को यूज नहीं करता है प्रॉपर वे में खाना नहीं लेता है, खाना खाता ही नहीं, अगर nutrition उसको मिलेगा नहीं तो वो कुपोसर का सिकार होता है, तो खाना कितना ज़्यादा जरूरी है, nutrition हमारे body क्लिक कितना ज़्यादा जरूरी है यह आप लोगों को पता चल गया, उम्मीद करते हैं बेटा, आप लोगों को nutrition topic अच्छे से समझ में आया होगा तो चलिए, आप next video में मिलेंगे आपे